अच्छा ये शहाबुद्दीन या उनकी पत्नी की नेता रहे हैं क्या लोग? शहाबुद्दीन नेता था। हम लोगों का मानसिक दिवालियापन है कि अपराधी चरित्र के लोगों को हम लोग बढ़ावा देते हैं।
तरारी में क्या लग
तो लोगों का यही कथन था कि इस बीस पच्चीस साल में, पैंतीस साल में कोई विकास का काम न सड़क, न बिजली, न ट्रांसफार्मर, इसलिए वहाँ के लोग परिवर्तन चाहते थे और लगता है परिवर्तन निश्चित होगा ये तो। वहाँ के लोग जो है पैंतीस साल के कब्जा से परेशान थे ये तो।
बिहार के चार सीटों पर उपचुनाव हुआ था और ऐसे में कल यानी तेईस तारीख को चुनाव के नतीजे आएंगे। कुछ ही घंटे बचे हैं। लगातार तमाम जो दल हैं वो जीत का दावा कर रहे। वहीं तरारी और belaganj जो सीट है वो काफ़ी हॉट सीट है। लगातार एनडीए की ओर से ये कहा जा रहा है कि दोनों सीटों पर एनडीए के उम्मीदवार मनोरमा देवी और सुनील पांडे के बेटे का कब्जा रहेगा। वहीं महागठबंधन की ओर से ये दावा किया जा रहा है कि एनडीए का सुपड़ा चारों सीटों पर साफ रहेगा। हमारे साथ बात करने के लिए जेडीयू के विधान पार्षद गुलाम गौस जी हैं। सर, जिस प्रकार से चार सीटों पर जो सेमीफाइनल हुआ था, कल नतीजे आने वाले हैं, कुछ ही घंटे बचे हैं, तमाम जो दल हैं उनके दिल की धड़कनें जो है वो बढ़ गई है। क्या लगता है कि belaganj से और तरारी से काफ़ी हॉट सीट था, belaganj से मनोरमा देवी आप लोग की उम्मीदवार है, उनका क्या रिजल्ट आएगा? और तरारी से सुनील पांडे बीजेपी के टिकट से उन्होंने दावेदारी ठोकी थी और चुनाव लड़ा था। वहीं दो सीट और है, रामगढ़ है, ये तमाम चारों सीटों पर किसका कब्जा रहेगा?
जो दिखाई पड़ रहा है उसे लगता है कि चारों सीटों पर एनडीए की जीत होगी और belaganj की जीत तो निश्चित है जीत। वहाँ के लोग जो है पैंतीस साल के कब्जा से परेशान थे जीत। जनता परिवर्तन चाहती थी।
लेकिन जिस प्रकार से सर मुकाबला काफ़ी कांटों भरा रहा, जिस प्रकार से ये पूरे चुनाव में परिवारवाद हावी रहा, belaganj सीट को लेके कहीं ना कहीं लालू यादव, tejashwi yadav, हिना साहब, उनके बेटे, तमाम लोग चुनावी मैदान पे कूदे और सीधे तौर पे कहा था कि इस बार सुरेंद्र यादव के बेटे की ही जीत होगी। क्या लगता है मनोरमा देवी आखिर भारी क्यों पड़ेगी?
या वहाँ के लोग बदलाव चाहते थे। उन लोगों का कथन था, मैंने भी कम से कम बीस पच्चीस गांव घूमने का काम किया था, चार पाँच गया था।
belaganj आप घूमे भी हैं।
हाँ, तो लोगों का यही कथन था कि इस बीस पच्चीस साल में, पैंतीस साल में कोई विकास का काम न सड़क, न बिजली, न ट्रांसफार्मर, ये सब की शिकायत थी आम जनता की। आम जनता को और क्या चाहिए? इसलिए वहाँ के लोग परिवर्तन चाहते थे और लगता है परिवर्तन निश्चित होगा ये तो।
सर एक सवाल है, जिस प्रकार से आप लगातार राजनीति का लंबा अनुभव रहा है, nitish kumar आपको मानते भी हैं, मुसलमान के बड़े चेहरे हैं, तो आखिर राजद को कहीं डर था क्या कि हाँ मुसलमान वोट बैंक इस बार सुरेंद्र यादव के खाते में नहीं जाएगा, इसी कारण वो शहाबुद्दीन की पत्नी और बेटे को घुमाने का काम किए थे क्या?
अच्छा, ये शहाबुद्दीन या उनकी पत्नी के नेता रहे हैं क्या? लोग शहाबुद्दीन नेता था, ये बताने की आवश्यकता नहीं, सब लोग जानते नहीं हैं। तो हम लोगों का मानसिक दिवालियापन है कि अपराधी चरित्र के लोगों को हम लोग बढ़ावा देते हैं।
तरारी में क्या लगा
अफसोस है, चाहे कोई पार्टी हो, मैं किसी एक पार्टी की बात नहीं कर रहा हूँ। हाँ।
इन लोग के घूमने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मनोरमा देवी जीत रही है।
हाँ। अब वो तो सर में जितना बाल वो कल सामने आ जाएगा ना।
तरारी से क्या लग रहा है सर, सुनील पांडे के बेटे भी हैं,
अब देखिए, अब रिजल्ट का इंतज़ार किया जाए। चाहिए, मैं भविष्यवाणी ज़्यादा करता नहीं हूँ।
सेमीफाइनल जीत रहे हैं आप लोग चारों सीटों पर,
उम्मीद तो है, जनता ने हम लोग के काम पर, कार्यकलाप पर विश्वास किया है।
पच्चीस में भी सर विधानसभा का चुनाव, उसमें भी काम
अब पच्चीस अब आएगा तब बताया जाएगा।
चलिए सीधे तौर पे गुलाम गौस साहब थे, लगातार अपने बेबाकी बोल के लिए जाने जाते हैं और इन्होंने सीधे तौर पे कह दिया है कि चार सीटों पर जो उपचुनाव हुआ है उसमें धमाकेदार एनडीए की जीत होगी और belaganj से जिस प्रकार से मनोरमा देवी जेडीयू की कैंडिडेट थी वो भी भारी मतों से जीतेगी। अब देखने वाली बात होगी कि कल किसका पलड़ा भारी रहेगा और चार सीटों पर होने वाले उपचुनाव को लेके कौन चारों सीटों का सरताज बनता है और सेमीफाइनल की, की जो जीत है वो किसके झोली में जाती है, ये तो आने वाला समय ही बताएगा। पटना से darsh news के लिए रोहित कुमार की रिपोर्ट।